आज के दौर में प्रत्येक शख्स, चाहे वह अमीर हो या गरीब, हर व्यक्ति अपार खुशियां प्राप्त करना चाहता है, परंतु यह सब उतना आसान नहीं होता। उसके लिए कठिन परिश्रम करना पड़ता है, बुरे और अच्छे दिन भी देखने पड़ते हैं। चाहे वह व्यक्ति किसी नौकरी पर हो या अपने खुद का व्यापार करता हो, वह बिना मेहनत के एक सुखी जीवन नहीं जी सकता। एक खुशहाल जीवन बिताने के लिए गरीब और अमीर दोनों अपने अपने तरीके से संघर्ष करते हैं। कुछ लोगों की जिंदगी में संघर्ष इतने कठिन होते हैं कि व्यक्ति अपने आप को असहाय महसूस करता है और सोचने लगता है कि शायद उसकी किस्मत में खुशियां नहीं है। परंतु उसके विपरीत कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अपनी मेहनत और लगन से जी तोड़ मेहनत करते हैं और आगे बढ़ने के लिए राह पर निरंतर प्रयास करते हैं। हेलो दोस्तों, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए मेहमान हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में घंटे का बटन भी जरूर दबाइए ताकि हमारे आने वाली ऐसी ही Motivational Story आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की कहानी। ऐसा ही एक उदाहरण जिन्होंने अपने जीवन में अपने माता पिता और भाई को खोने के बाद कई कठिनाइयों और मुश्किल से भरा सफर तय करके आज एक हिंदी ब्लॉग के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हम सभी के सामने एक मिसाल बने हुए हैं। दोस्तों हम बात कर रहे हैं मनु प्रकाश त्यागी की, जिन्होंने अपना एक हिंदी ट्रैवल ब्लॉग बनाया है जिसमें वह जहां भी ट्रैवल करते हैं वहां के संबंधित जानकारी और चित्रों का उल्लेख करते हैं। मनु प्रकाश उत्तर प्रदेश के मुजफ्फर जिले में स्थित एक छोटे से गांव बुनाड़ा के रहने वाले हैं। पारिवारिक स्थिति सही नहीं होने की वजह से उनके घर में शुरू से ही पारिवारिक कलहन का माहौल बना रहता था, जिस वजह से उनकी पढ़ाई लिखाई कम हुई, परंतु उन्हें बचपन से ही लिखने का शौक था। जब उन्होंने दसवीं का एग्जाम पास करके ग्यारहवीं में दाखिला लेने के लिए अपने पिता से फीस के पैसे मांगे, लेकिन उनके पिता ने आर्थिक स्थिति कमजोर होने की वजह से उन्हें देने से मना कर दिया। उसके बाद में उन्होंने अपने पिता से कभी भी पैसे नहीं मांगे और खुद अपने पैरों पर खड़े होने के लिए कोशिश में लग गए। जल्द ही उन्हें अपनी योग्यता की वजह से एक विद्यालय में अध्यापक की नौकरी मिल गई, जहां उन्होंने करीब दो साल बच्चों को पढ़ाने का कार्य किया। उन्होंने अध्यापन के साथ साथ बारहवीं के एग्जाम को अच्छे नंबरों से पास किया। जब उन्होंने अपना करियर टीचिंग में बनाने पर विचार किया, तब 18 वर्ष की उम्र में उन्होंने अपने बड़े भाई के साथ मिलकर अपना एक पब्लिक स्कूल खड़ा कर दिया, जिसमें पहले ही साल में काफ़ी बच्चों ने पढ़ने के लिए दाखिला ले लिया, जिस वजह से स्कूल में अच्छी प्रगति होने लगी। 18 वर्ष की उम्र में जब उन्होंने अपनी बारहवीं का एग्जाम पास किया, उसी के अगले साल सन उन्नीस सौ निन्यानवे में जमीन के विवाद के चलते उनके बड़े भाई की हत्या हो गई थी, जिस वजह से उन्हें और उनके परिवार को काफी दुख भरा समय देखना पड़ा। तब उनके माता पिता ने अपने बड़े पुत्र की मृत्यु को देखने के बाद उनको अपने घर से कहीं दूर भेज दिया, जिससे कि उनके ऊपर कोई परेशानी या संकट नहीं आए। घर से दूर जाने के बाद वे गाजियाबाद जिले में आकर रहने लगे और उन्होंने लगभग डेढ़ साल तक सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी की। इसके बाद वे अपने घर वापस आ गए और करीब 22 वर्ष की उम्र में उनका विवाह जनवरी सन 2004 में लवी के साथ हो गया और दिसंबर सन 2004 में उन्होंने एक बेटी को जन्म दिया, जिनका नाम उन्होंने अनुष्का रखा। शादी होने के बाद उन्होंने अपना एक कंप्यूटर कोचिंग खोला, जिसके लिए उन्होंने कंप्यूटर में हार्डवेयर का कोर्स कंप्लीट किया और वे अपने कंप्यूटर कोचिंग में बच्चों को कंप्यूटर के बारे में बताते थे। सन 2007 में उनके पिता की जमीन की रंजिश की वजह से हत्या हो गई और उस वक्त उनकी उम्र करीब 25 वर्ष की थी। पिता की मृत्यु हो जाने के बाद उनके परिवार के आर्थिक हालात बिगड़ते चले गए और 28 की उम्र में उन्हें दोबारा घर छोड़ना पड़ गया और वे वापस गाजियाबाद जिले में आकर रहने लगे। गाजियाबाद में आकर उन्होंने अपनी पत्नी के साथ कड़ा संघर्ष किया और सबसे पहले उन्होंने अपना एक पीजी हॉस्टल बनाया। इसके बाद उन्होंने एक पीजी के दो पीजी किए। पीजी बनाने के लिए उन्होंने करीब आठ साल तक अपनी नौकरी भी की। मनु बताते हैं कि वे एक ट्रैवल ब्लॉगर हैं, वह खाली समय पर कुछ न कुछ लिखते रहते हैं। उन्हें शुरू से ही घूमने फिरने का शौक था और इसी वजह से उन्होंने अपना एक ब्लॉग बनाकर ट्रैवल से संबंधित बातों को लिखना शुरू कर दी।
मनु ने बताया कि उन्होंने भारत के चारों धाम, उत्तरांचल के चारों धाम, नौ ज्योतिर्लिंग, नौ देवियां, इक्यावन शक्तिपीठ और कई शहरों के हिल स्टेशनों में से वह एक टारगेट निश्चित करते हैं और छुट्टियों के दौरान वह अपनी पत्नी के साथ मिलकर घूमने के लिए जाते हैं। वह हमेशा अपने बजट को बचाने की कोशिश में लगे रहते हैं और साथ ही वह अपने ब्लॉग से कम बजट में कैसे घूमा जा सकता है इसको भी वह बताते रहते हैं। बजट को कम करने के लिए वह अधिकांश 200 से 250 लोगों के ग्रुप में भी जाते थे और कभी किसी महंगे होटल में नहीं रुकते थे। वे हमेशा धर्मशाला, मंदिर या फिर किसी सस्ती जगह में जाकर रुकते थे। मनु ने बताया कि जहां लोग ट्रैकिंग करने के लिए 15 से बीस हजार रुपए देने के लिए तैयार हो जाते थे, वहीं पर वे ट्रैकिंग करने के लिए मात्र 2 से तीन हजार रुपए के खर्चे करते थे। रहने के लिए वह होटल में अपना कमरा बुक कराने की बजाय वह अपने साथ एक टेंट लेकर चलते थे और खाने के लिए वे सस्ते माध्यम भी तलाश करते थे या फिर मैगी बनाकर काम चला लेते थे। मनु के मुताबिक जब उनकी पत्नी का बिजनेस बढ़ गया तब भी उन्होंने घूमना बंद नहीं किया। उन्होंने बाइक के साथ लद्दाख, नेपाल और भूटान में कम से कम बजट के साथ एडवेंचर किया। जब उन्हें ट्रैकिंग करने का शौक हुआ तो उन्होंने दो से तीन साल में करीब पच्चीस से तीस ट्रैक कर लिए। उन्होंने अब तक पाँच से छह अलग अलग देशों में घूम चुके हैं और अधिकांश जगह वे पंद्रह से बीस दिन तक रुक जाया करते थे, वह भी कम से कम बजट में। विदेशों में अपने बजट को मैनेज करने के लिए वे किराए पर बाइक लेकर या फिर लोकल बसों में घूमते थे। मनु बताते हैं कि वे इंटरनेट के आने से पहले घूमने के लिए कहीं भी जाते थे तो वे भी हर शख्स की तरह एक नक्शे का उपयोग करते थे, परंतु इंटरनेट के आ जाने के बाद वे देश विदेश में कहीं भी घूमने आसानी से जा सकते थे। सफर के दौरान वे अपने स्मार्टफोन में इंटरनेट के जरिए ट्रेवलिंग संबंधित कई जानकारियां प्राप्त करते थे। इंटरनेट के जरिए उन्होंने अपनी यात्रा के दौरान कई ऐसे इंग्लिश ब्लॉग भी मिले जिन्हें उन्हें पढ़कर काफ़ी अच्छा लगा और अपनी यात्रा और रोमांच को काफ़ी आसान बनाया। बस यहीं से उन्होंने सोचा कि अपनी यात्रा से संबंधित जानकारी को और सभी लोगों के लिए लिखना चाहेंगे और उन्हें अपना एक खुद का ब्लॉग बनाने का आइडिया आया। मनु जब भी कभी किसी यात्रा से संबंधित जानकारी ढूंढते तो उन्हें सभी इंग्लिश में ही मिलते थे, इसलिए मनु ने शुरू से ही अपने ब्लॉग में हिंदी भाषा का प्रयोग किया ताकि हिंदी भाषा सभी लोगों को पूरी तरह से आसानी से समझ में आ सके। आज मनु को हिंदी ट्रेवल ब्लॉग लिखते दस साल से ज़्यादा हो गया है, जो कि गूगल के लिए काफ़ी आश्चर्यजनक था, क्योंकि शुरुआती समय में लोग हिंदी ब्लॉग नहीं लिखते थे, सभी इंग्लिश का प्रयोग करते थे। इस वजह से गूगल इंडिया ने उन्हें अपने ऑफिस में चार बार भी बुलाया था। गूगल इंडिया के द्वारा इनसे पूछा गया था कि, कि कैसे आप दस साल से हिंदी ब्लॉगिंग लिख रहे हो। आज इनके हिंदी ट्रेवल ब्लॉग को पढ़ने वालों की संख्या तीस से चालीस लाख है और इससे होने वाली कमाई कई ज़्यादा है। दोस्तों, मनु ने यह मुकाम एक दिन में हासिल नहीं किया, इसके पीछे उनकी लगन जो उन्होंने बुरे दौर में भी नहीं छोड़ी और लगातार अपने काम में लगे रहे और पीछे मुड़कर नहीं देखा। आज वह एक बेहतरीन बजट ट्रेवल ब्लॉगर के रूप में जाने जाते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की हमारी कहानी हमें जरूर बताइए। इस प्रकार की मोटिवेशनल, लाइफ चेंजिंग और Startup story सुनने के लिए हमारे इस चैनल Hindi Story House को अभी सब्सक्राइब कीजिए और साथ में घंटी का बटन जरूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो फिर मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।